शुगर के रोगियों को क्या खाना चाहिए और क्या नहीं, चलिए जानते हैं पूरी डिटेल। दुनिया भर में डायबिटीज़ एक आम बीमारी बन चुकी है। इसकी चपेट में बुजुर्ग, युवा हर कोई आ रहा है। आलम यह है कि आजकल ऐसे परिवार ही गिनती के बचे हैं जहां कोई शुगर का पेशेंट ना हो। अगर आपकी उम्र 35 के पार है तो आपको भी अपनी डाइट को लेकर सतर्कता बरतनी शुरू कर देनी चाहिए। आजकल बदलती लाइफस्टाइल के साथ लोगों के खान पान में भी कई बदलाव आए हैं, जिसकी वजह से बीमारियां भी शरीर को लगातार घेर रही है। डायबिटीज़ भी उन्हीं बीमारियों में से एक है। डायबिटीज़ के मरीज़ अक्सर कंफ्यूज रहते हैं कि उन्हें ब्लड शुगर कंट्रोल रखने के लिए क्या खाना चाहिए। एक्सपर्ट की माने तो डायबिटीज़ के मरीज़ों को हर रोज़ निर्धारित कैलोरी लेने की सलाह दी जाती है। डायबिटीज़ में डाइट संतुलित होना चाहिए ताकि दवाइयाँ सही तरीके से अपना काम कर सकें। डायबिटीज़ में क्या खाएं और क्या नहीं, चलिए जानते हैं। डायबिटीज़ की बीमारी में क्या खाना चाहिए। अनाज, फल, सब्जी के आधार पर आपको डायबिटीज़ के पेशेंट को क्या खिलाना चाहिए, इस बारे में विस्तार से चलिए जानते हैं। डायबिटीज़ के मरीज़ जौ, दलिया, सामक चावल, कोदरो चावल, गेहूं, सूजी को अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। डायबिटीज़ में अरहर की दाल, काबुली चने, हरे चने, कुल्थी की दाल का सेवन अधिक करना चाहिए। डायबिटीज़ ज़्यादा है या बॉर्डर लाइन में है तो हरे पत्तेदार सब्जियों का सेवन शुरू कर देना चाहिए। डायबिटीज़ के मरीजों के लिए कच्चा केला, लीची, अनार, एवोकाडो और अमरूद का सेवन करना सेहतमंद हो सकता है। कम फैट वाले डेयरी प्रोडक्ट में दही और दूध सीमित मात्रा में सेवन करना चाहिए। कीवी से कंट्रोल में रहता है ब्लड शुगर, अन्य बीमारियों के लिए भी होता है यह फायदेमंद। चलिए जानते हैं डायबिटीज़ में क्या खाना चाहिए और क्या नहीं। तो सबसे पहला, डायबिटीज़ के मरीजों को खाने में ज़्यादा नमक का सेवन नहीं करना चाहिए। दूसरा, डायबिटीज़ के मरीजों को कोल्ड ड्रिंक्स नुकसान कर सकती है, इसलिए इससे दूरी बनाकर रखनी चाहिए। तीसरा, खाने में चीनी का इस्तेमाल कम से कम करना बेहतर रहता है। चौथा है, आइसक्रीम और टॉफ़ी डायबिटीज़ के मरीजों के लिए खतरनाक हो सकती है। पांचवा, अगर खाने में ज़्यादा जंक फूड या ऑयली फूड को शामिल करेंगे तो ये डायबिटीज़ के मरीजों के लिए खतरनाक साबित हो सकता है। छठवां, आलू, सोयाबीन, मैदा से बने फूड्स और डीप फ्राइड फूड्स का सेवन कम से कम करना चाहिए, हो सके तो अवॉइड करें। सातवें नंबर पर है घी, गुड़, चीनी, रिफाइंड इत्यादि का सेवन ना करें, जबकि दूध, देसी घी, दही और छाछ का सीमित मात्रा में प्रयोग कर सकते हैं। आठवां, याद रखें कि शुगर के मरीजों को दिन में नहीं सोना चाहिए, साथ ही स्मोकिंग से बचना चाहिए। इसकी वजह ये है कि इन दोनों काम से ब्लड शुगर लेवल बढ़ सकता है।
हे गाइस, अगर आपको शुगर है तो जो भी बातें बताई गई हैं उन पर थोड़ा ध्यान दें। खाने पीने से ही आपके शुगर लेवल पर असर पड़ता है, या तो वो कम होगा या ज़्यादा होगा या फिर कंट्रोल में रहे। हे गाइस, एक शुद्धि आयुर्वेदा है जहां जाकर आप डायबिटीज़ या ब्लड प्रेशर जैसे समस्या से निजात पा सकते हैं, वो भी परमानेंट। उसमें समय और पैसा दोनों लगता है, लेकिन अगर आपके पास पैसा है तो आप शुद्धि आयुर्वेदा जाएं और अपना इलाज कराएं। आप देखेंगे साल भर में आपका ब्लड शुगर हो या फिर यूरिन शुगर या फिर बीपी की प्रॉब्लम हो आपको, ये दोनों ही जड़ से तो ख़त्म हो सकती, ऐसा उनका दावा है, पर समय लगता है। आप यदि बहुत परेशान हैं और आपके पास पैसा है तो आप प्लीज़ शुद्धि आयुर्वेदा में जाएं। वहाँ आयुर्वेदिक दवाइयों से आपका जो बीमारी है वो ठीक करने का प्रयास किया जाता है। हम जो केमिकल वाली दवाई खाते हैं उसमें पूरी तरीके से ठीक नहीं होता, वो सिर्फ कंट्रोल करने का दावा करते हैं। बट शुद्धि आयुर्वेदा में हमारी जो बीमारियां होती हैं उनको जड़ से ख़त्म करने का दावा किया जाता है। तो यहाँ कई ऐसे पेशेंट हैं जिनका सालों साल में पूरा जड़ से शुगर, बीपी का प्रॉब्लम जो है वो दूर हुआ है। तो अगर आप भी परेशान हैं तो आप वहाँ जा सकते हैं। हे गाइस, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना मत भूलिएगा और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए like, subscribe and share. Thank you.